Drone Bharat के लिए कोई नई चीज नहीं है। आजकल शादी ब्याह में, फिल्म की शूटिंग में ड्रोन का बहुत तेजी से इस्तेमाल हो रहा है। जहां पे भी आपको हाई एंगल शॉट्स लेने हैं, टॉप एंगल शॉट्स लेने हैं, एरियल शॉट्स लेने हैं, तो कमर्शियल ड्रोन का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे ड्रोन आपको भाड़े में भी मिल जाए। जो लोग इनको रखे हुए हैं, जो लाइसेंस लिए हुए हैं और जो लोग इसको उड़ा सकते हैं, वो शादी ब्याह के लिए और आपकी फिल्मों की शूटिंग के लिए भी आपको ड्रोन भाड़े पे दे सकते हैं। और अमेज़न प्राइम ने ड्रोन से पहली बार डिलीवरी की थी दिसंबर 7, 2016 को इंग्लैंड में, और ये डिलीवरी सिर्फ 30 मिनट में की गई थी। क्या ड्रोन उड़ाना भारत में लीगल है या इलीगल है? क्या ड्रोन उड़ाने के लिए किसी तरह की लाइसेंस की जरूरत पड़ती है? हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ओपी सिंह और आप देख रहे हैं FilmiBuzz with opee. Drone को वजन के हिसाब से अलग अलग श्रेणी में बांटा गया है। जो सबसे छोटी ड्रोन होती है, जिसका वजन 250 ग्राम या उससे कम होता है, उसे नानो ड्रोन कहते हैं। और 250 ग्राम से लेके 2 किलो तक के जो ड्रोन होते हैं उसे माइक्रो ड्रोन कहते हैं। और 2 किलो से लेके 25 किलोग्राम तक के जो ड्रोन होते हैं उसे स्मॉल ड्रोन कहते हैं। 25 किलो से लेके 150 किलो तक के जो ड्रोन होते हैं उसे मीडियम ड्रोन कहते हैं, वो मीडियम ड्रोन की श्रेणी में आता है। और 150 और उससे ऊपर वजन के जो ड्रोन होते हैं वो लार्ज की श्रेणी में आते हैं। भारत में 250 ग्राम या उससे ऊपर के जितने भी ड्रोन हैं उसके लिए आपको DGCA से लाइसेंस की लेने की आवश्यकता है। लेकिन ऐसा कोई भी ड्रोन, नानो ड्रोन जिसका वजन 250 ग्राम से कम है, यानी कि 249 ग्राम्स एंड लेस, उसके लिए आपको किसी तरह के लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप कोई बड़ा ड्रोन लेने की सोच रहे हैं, आपका फिल्मों का काम है या कमर्शियल कुछ, तो उसके लिए आपको लाइसेंस की आवश्यकता पड़ेगी। लाइसेंस के लिए आपको DGCA के साइट पे जाना पड़ेगा, digitalsky.dgca.gov।
.in। यहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि आपका ड्रोन किस श्रेणी में आता है और आपको लाइसेंस की ज़रूरत है। ड्रोन उड़ाने के लिए भी आप कहाँ उड़ा सकते हैं और कहाँ नहीं उड़ा सकते हैं उसके ऊपर भी सारी जानकारी यहाँ इस साइट में दी हुई है। अगर आप ड्रोन लेने की सोच रहे हैं और ड्रोन आप लेना चाहते हैं, इवन आप नानो ड्रोन ले रहे हैं जिसका वजन 249 ग्राम्स है। ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं जो अभी 249 ग्राम्स का बना रही है ताकि जो कंज्यूमर्स है, जो लोग हैं, जो ड्रोन लेना चाहते हैं शौक के लिए, तो वो इसे ले सकते हैं और उसके लिए किसी तरह के लाइसेंस की जरूरत नहीं है। लेकिन उसके लिए भी कुछ पाबंदियां हैं। आप भीड़ भाड़ वाले जगहों पे ड्रोन नहीं उड़ा सकते हैं। सीधा सा मतलब है लोगों की प्राइवेसी से जुड़ा हुआ, या अगर खुदा ना खास्ते कभी आपका ड्रोन काम करना बंद कर दे और भीड़ में गिरता है तो उससे कोई घायल ना हो जाए। इसके लिए भीड़ भाड़ इलाकों में इसे चलाने की या उड़ाने की इजाज़त नहीं है। आप इसे ग्राउंड में उड़ा सकते हैं और इसके लिए एक ऊंचाई और दूरी भी तय की गई है। अब सवाल है कि ये ड्रोन आप खरीदे कहाँ से? क्या ऑनलाइन खरीदे? ऑनलाइन में लगभग ये दुगुनी कीमत में मिलती है। चाहे आप कोई भी साइट ले लीजिए, कोई भी पोर्टल ले लीजिए, वहां पे ये डबल कीमत पे मिलती है। उससे अच्छा है अगर कोई आपका जान पहचान वाला मुंबई में है, मुंबई में कैमरा गली, आप वहां चले जाइए, वहां से आपको दुबई में जिस कीमत पे मिलती है उससे 2-4-5 हजार रुपये ज्यादा पे आपको मुंबई से मिल जाएगी। MAVICMINI जो नानो ड्रोन है जिसका वजन 249 ग्राम है और काफी सूटेबल है, इसके लिए आपको किसी तरह की कोई लाइसेंस की जरूरत नहीं है। ये बड़ी कंपनी है और क्वालिटी ड्रोन है। इसकी कीमत दुबई में लगभग 30,000 के आसपास है और इससे थोड़े ही ज्यादा पैसे देके आप इसे मुंबई से ले सकते हैं। और अगर दुबई में कोई है तो आप वहां से भी मंगा सकते हैं। लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा, जो भी व्यक्ति दुबई से आपके लिए लेके आ रहा है उसे बोलिएगा ऊपर का जो बड़ा डब्बा होता है पैकिंग का वो सब निकाल दे, सिर्फ ड्रोन लेके आए और उसके जो भी एसेसरीज है वो साथ में लेके आए, तो कस्टम्स में आपको रोकेगा नहीं। और वैसे भी 249 ग्राम्स है तो there is no issue, आप इसे आसानी से लेके आ सकते हैं। और अगर कोई मुंबई में आपका है, मुंबई दिल्ली में भी मिलता होगा, दिल्ली में भी अच्छे मार्केट्स हैं, मेट्रो सिटीज में कहीं भी आपको मिल जाएगा। प्राइस का थोड़ा बहुत फर्क रहेगा, लेकिन ड्रोन उड़ाने का मजा ही कुछ और है। ओके फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं किस सब्जेक्ट पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं उस सब्जेक्ट पे बढ़िया से बढ़िया वीडियो बनाऊं और आपके सामने प्रस्तुत करें। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.